बांदा के जेल अधीक्षक वीरेश राज शर्मा को जान से मारने की धमकी मिलने के मामले में पुलिस ने एक्शन शुरू कर दिया है। पुलिस ने अज्ञात शख्स के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है और कॉल रिकॉर्डिंग के आधार पर जांच शुरू कर दी गई है। आरोपी के खिलाफ धारा 504 और 507 के तहत मामला दर्ज किया गया है। खास बात यह है कि जिस नंबर से धमकी भरा फोन आया था वो देहरादून का था। आपको जानकारी दे दें कि जेल अधीक्षक को फोन पर जान से मारने की धमकी उसी रात आई थी जिस रात मुख्तार की मौत हुई थी। दरअसल mafia don Mukhtar Ansari Banda jail में ही था, जहां उसे हार्ट अटैक आया था। तबीयत खराब होने के बाद मुख्तार को banda jail से बांदा के रानी दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में भर्ती करवाया गया था, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई थी। मुख्तार की मौत के बाद उसी रात बांदा के जेल सुपरिटेंडेंट वीरेश राज शर्मा के सरकारी फोन पर एक फोन आया, जिसकी कॉल रिकॉर्डिंग जेल अधीक्षक ने पुलिस को सौंपी। धमकी देने वाले अज्ञात शख्स ने चौदह सेकंड तक फोन किया और गाली देते हुए कहा कि अब तो तुझे ठोकना है, बच सके तो बच ले। पुलिस अब इसी कॉल रिकॉर्डिंग के आधार पर मामले की जांच कर रही है। पता लगाया जा रहा है कि आखिर जेल अधीक्षक को ये जान से मारने की धमकी किसने दी है। अब banda jail अधीक्षक को जान से मारने की जो धमकी आई, उसकी टाइमिंग को लेकर सवाल खड़े हो रहे हैं और इसे मुख्तार की मौत से जोड़कर देखा जा रहा है। दरअसल 28 मार्च को रात करीब साढ़े सात बजे के करीब Mukhtar Ansari की तबीयत खराब होने के बाद banda jail से बांदा मेडिकल कॉलेज में शिफ्ट किया गया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। रात नौ बजकर पचास मिनट पर उसकी मौत की खबर आई। उसी रात को करीब साढ़े तीन घंटे बाद यानी रात एक बजकर सैंतीस मिनट पर banda jail के अधीक्षक वीरेश राज शर्मा के सरकारी फोन पर एक घंटी बजी, जिस पर एक अज्ञात शख्स ने गाली गलौज करते हुए जान से मारने की धमकी दी, जिसकी कॉल रिकॉर्डिंग अब बांदा पुलिस के पास है और इसी के आधार पर पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि वो कौन शख्स है जिसने पुलिस अधीक्षक को जान से मारने की धमकी दी है, जेल अधीक्षक को जान से मारने की धमकी दी है।